ये भाजपा वाले को पता चल गया पान समाज के नेता कौन है और पान समाज क्या है। इसे बहस की ज़रूरत आज के डेट में नहीं है। ये दो चीज़ पता चला था, चार जून 2023 को पान समाज किधर जा रहा है और किसके नेतृत्व में जा रहा है। पान समाज को ये मैं बताने में सफल हो गया, उनको समझाने में कि 75 साल में हमें किसी भी पार्टी ने एमएलए या एमपी टिकट देने लायक नहीं समझा, उसका कारण क्या क्या है कि हम अधिकार की बात तो छोड़िए, हमारी तो पहचान की बात की लड़ाई है ना, अस्तित्व की लड़ाई है। इसलिए मैंने रखा था पान को जानो, पान पहचानो, पान को मानो। और आज दुनिया पान को जान गया, पहचान गया और मान भी लिया।
नमस्कार, आप देख रहे हैं the activist और मैं हूं आपके साथ अमन। कुछ दिन पहले अमित शाह बिहार आए थे और उस वक्त एक बयान दिए थे कि अब हम सर पे किसी समाज का या फिर कोई पार्टी का संबंध नहीं लेंगे। लेकिन कल क्या हुआ? कल पान समाज का महासम्मेलन बुलाई थी, लेकिन भीड़ क्या था वो आपने देखा ही होगा। हमारे साथ अभी पान समाज के जो नेता हैं कह लें, और इनका एक परिसंघ भी चलता है, उनका राष्ट्रीय अध्यक्ष है, इनसे बात करेंगे। कौन है पान समाज का असली नेता? भाजपा बार बार अपने तरफ आकर्षित कर रही है।
ये भाजपा वाले को पता चल गया पान समाज के नेता कौन है और पान समाज क्या है, ये उन्हें पता चल गया है। इसे बहस की ज़रूरत आज के डेट में नहीं है। ये दो चीज़ पता चला था, चार जून 2023 को पान समाज किधर जा रहा है और किसके नेतृत्व में जा रहा है। और कल भाजपा वाले को भी पता चल गया कि पान समाज के अस्तित्व क्या है और कैसे चलता है और किसके नेतृत्व में चलता है।
तो अमित शाह कहते हैं कि हम किसी को सर पे नहीं बैठाएंगे, फिर पान समाज को सम्मेलन कर लेते हैं।
अमित शाह भाजपा के मैनेजर हैं, नेता नहीं है। बात उसको सीरियस में लिया जाता है जो नेता होता है। मैनेजर की बातों को क्या सीरियस लेना।
मैनेजर गृह मंत्री हैं।
मैनेजर हाँ होंगे, बहुत सारे लोग मंत्री बने हैं, नेता बने हैं, एमएलए बने हैं, एमपी बने हैं। एमपी एमएलए मंत्री होना ये गारंटी नहीं देता कि आप नेता भी हो गए।
पहले पान किसके साथ था?
पान अलग अलग भागों में अलग अलग लोगों के साथ बटा हुआ था। और जब 2015 में नीतीश जी ने हमें स्टेटस दिया शेड्यूल कास्ट का, तो हम लोग उनके साथ रहे हैं। लेकिन भाजपा के भी साथ एक बड़ा चंक जो हमेशा से जुटा रहा था। लेकिन कल का रैली ये दिखा दिया कि पान समाज ये समझ गया कि भाजपा किस तरह से उनके साथ छलावा करती रही है। और 4 जून की उस रैली ने लोगों को समझा दिया कि एकता में जब से जब रैली करके लोग गांव गए तो आसपास के जो एमएलए प्रतिनिधि उन लोगों को बुलाने लग गया, उनसे पूछने लग गया और एक पॉलिटिकल सर्किल में, मीडिया में पान समाज की चर्चा होने लग गई। ये जो पहले कभी नहीं होता था। तो हमारे लोगों के समझ में आ गया कि हमें कहाँ जाना है और कैसे जाना है। और यही एक वजह है कि भाजपा अपनी ताकत, अपनी दौलत, अपनी तमाम चेहरों के बावजूद 200 पान समाज के लोगों को बापू सभागार में नहीं जुटा सका।
हम्म।
ये उसका परिचायक है।
पहले भाजपा पान समाज के साथ क्या करती थी? आपने पहले भी बोल चुका है।
पान समाज से वोट लेती थी, झूठे वादे करके लोगों को बरगलाती थी, वोट लेती थी, वही करती थी पान भाजपा।
हम्म। हम्म। तो आपने चार जून का ज़िक्र किया, तो उस वक्त आप ही के साथ क्यों पान समाज आने के लिए सोचे?
पान समाज को ये मैं बताने में सफल हो गया, उनको समझाने में कि 75 साल में हमें किसी भी पार्टी ने एमएलए या एमपी टिकट देने लायक नहीं समझा, उसका कारण क्या-क्या है, वो मैं उनको समझाने में सफल हो गया और ये बता दिया कि कैसे अधिकार मिलता है। ये बातें उनको समझ में आ गई और मैं समझाने में सफल हो गया। बस इतनी सी बात है।
जब वो प्रोग्राम हो रहा था उस वक्त आपका प्रोग्राम का कुछ लाइन था, शायद वो याद होगा आपको।
देखिए, वो जब मैंने रैली की थी, वो रैली नहीं था, एक आंदोलन था।
अच्छा।
हमारी ये एबिलिटी थी और हमारी टीम की एबिलिटी थी कि हमने उस महारैली को एक आंदोलन का रूप दे दिया।
हम्म।
और हमने कहा था कि जब मैं डिस्कस कर रहा था ना अपने लोगों के साथ में रैली के बारे में, तो सारे लोगों ने कहा कि 4 जून को प्रचंड गर्मी होगी, इसलिए वो रैली मत कीजिए।
हम्म। हम्म।
और वो विभिन्न नामों के साथ आए थे, हर एक में अधिकार, सत्ता का अधिकार की लड़ाई जैसे सब थे।
हम्म।
मैंने कहा दो बातें थी कि 4 जून को अगर प्रचंड गर्मी है और उस प्रचंड गर्मी में पान समाज सड़कों पे नाच उठता है और बापू सभागार को घेर लेता है, तो एक अलग बात होगी कि अब हम तैयार हैं, नंबर वन, जो हमने कर दिखाया।
हम्म।
दूसरा, मैंने कहा कि हम अधिकार की बात तो छोड़िए, हमारी तो पहचान की बात की लड़ाई है ना, अस्तित्व की लड़ाई है। इसलिए मैंने रखा था पान को जानो, पान पहचानो, पान को मानो। और आज दुनिया पान को जान गया, पहचान गया और मान भी लेगा।
ये बात मान लें बिहार के लोग पान समाज के कि पान का नेता आप हैं।
मान नहीं लें, मानना पड़ेगा, लोगों को मानना पड़ेगा, पान समाज को मानना पड़ेगा।
हाँ। हाँ।
नहीं मानेंगे
हाँ।
तो वो परिणाम भुगतने के लिए लोग तैयार रहेंगे,
हाँ। चाहे कोई कितना भी पार्टी कितना नहीं कोशिश करे लेकिन विफल रहेंगे।
विफल रहेंगे।
हाँ?
पान समाज एकजुट है आज के डेट में, कभी नहीं।
नहीं टूटेगा।
अगर टूटना होता,
जैसे चिरा जैसे चिराग के साथ है पासवान।
हम दूसरे लोगों पे कमेंट करने के लिए नहीं चाहते। हम नहीं चाहते चिराग पे या उनके लोगों पे कोई बात करे, छोड़िए उनकी बात।
टूटेगा नहीं भाई पान, कितना भी कोशिश कर लो।
पान पान नहीं टूटेगा।
अच्छा, लास्ट सवाल ले लेते हैं। 2024 लोकसभा चुनाव नजदीक है, क्या तैयारी है?
मैं अगर बिहार को छोड़िए, पूरे भारत की बात कीजिए, एनडीए है कहाँ? एनडीए हम जो बातें करते हैं ना एनडीए इंडिया का, वो उत्तर प्रदेश और बिहार की बात करते थे, मध्य प्रदेश की बात करते थे, कर्नाटक की बात करते थे, बात करते थे राजस्थान की, छत्तीसगढ़ के। हम लोग तो हर जगह वापस आ रहे हैं। और जहाँ हिंदी वोटर्स हैं ना, वहीं पे चर्चा है एनडीए एनडीए का। मोदी जी कहाँ है? और साउथ में जाइए और किसी देश राज्य में जाके देखिए मोदी जी कहाँ स्टैंड करते हैं। तो हम लोग चूँकि इमोशनल वोटर होते हैं ना, इसलिए ज़्यादा एनडीए और इंडिया की बात कर रहे हैं। India is coming back with total absolute majority.
तो देखिए, ये थे IP Gupta, पान समाज का नेता हैं और ये कह दिए मानना पड़ेगा कि पान समाज का नेता कौन है, तो वो IP Gupta हैं। बहरहाल ये जो खबर है कि भाजपा चाह रही है पान समाज को अपने साथ लाने के लिए, लेकिन जो हुआ वो तो आप कल देखें ही। बहरहाल आने वाले समय में तय करेगा 2024 में लोकसभा चुनाव है कि पान किसके साथ है, कौन जात किसके साथ है, ये तो वक्त बताएगा। अपनी प्रतिक्रिया नीचे कमेंट ऑप्शन दें, फेसबुक पे देख रहे वीडियो को शेयर कर लें, यूट्यूब पे देख रहे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद।